हेलो बच्चो आजकी क्लास में आप लोगों में discount percentage find out करना सिखाऊंगा विदा help of calculator एक situation है मालो आप jeans लेने गए jeans का दाम है 840 रुपेज बट दुकानदार ने बोला मैं आपको 714 रुपे में दे दूँगा अब percentage का sign आपको price कर देना क्योंकि percentage में आपको चाहिए था तो मतलब आपको 15% का discount दिया उन्होंने अब इसको reverse करके देखते है जैसे माल लो 840 रुपीज है ठीक है अगर 840 रुपीज में अगर मैंने आपको 15% का discount दिया तो 714 रुपे आना चाहिए था तो 840 रुपीज में minus 15% 15% दबा दो यहां ठीक है ठीक है तो 714 रुपे आ गया मतलब हमने सही करा है यह method आ गया बच्चों आप लोगों समझ में मिलते हैं next class में